नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में कुछ एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। जी हाँ दोस्तों, आमतौर पर कोलेस्ट्रॉल को शरीर के लिए काफ़ी हानिकारक माना जाता है, लेकिन हमारे शरीर की हर एक कोशिका को जीवित रहने के लिए कोलेस्ट्रॉल की ज़रूरत होती है और शरीर को सही ढंग से कार्य करने के लिए भी कोलेस्ट्रॉल की ज़रूरत होती ही है। कोलेस्ट्रॉल को दो पार्ट्स में बांटा गया है, यानी कि उसके दो तरीके होते हैं। पहला एलडीएल, जिसे हम बैड कोलेस्ट्रॉल भी बोलते हैं, और एचपीएल, जिसे गुड कोलेस्ट्रॉल माना जाता है। एलडीएल की वजह से ही हमारी नसें रुक जाती हैं, जिसकी वजह से ब्लड सर्कुलेशन सही नहीं हो पाता है। इसीलिए एलडीएल को कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में कुछ एक ऐसी ही सब्जियों के बारे में बताएंगे जो आपके एचडीएल यानी कि गुड कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाएंगे और एलडीएल को कम करेंगे, जिसकी बदौलत आप हृदयघात जैसी गंभीर बीमारी से भी बचे रहेंगे। क्योंकि आप जानते हैं, जब भी कोलेस्ट्रॉल का लेवल बढ़ जाता है शरीर में तो हृदयघात होने की सबसे ज़्यादा संभावना रहती है। सबसे पहली चीज़ है लहसुन। सुबह उठते ही लहसुन की तीन से चार कलियां चबा चबा कर खा लीजिए। हर पेशेंट के लिए ये रामबाण दवा की तरह कार्य करता है, पेट में गैस भी नहीं बनने देता है ये। और इसको नियमित रूप से घर में सब्जियों में भी प्रयोग करना चाहिए और हो सके तो इसकी चटनी बनाकर आप खा सकते हैं। दूसरी चीज़ है अदरक। अदरक भी शरीर में कोलेस्ट्रॉल के लेवल को कंट्रोल करता है, या यूँ कहें कंट्रोल करने में मदद करता है। एक रिसर्च में यह बात पाई गई कि सिर्फ तीन ग्राम अदरक का सेवन करने से बैड कोलेस्ट्रॉल काफ़ी हद तक कम हो जाता है और गुड कोलेस्ट्रॉल शरीर में बढ़ता है। इसके बाद है पुदीना। पुदीने का सेवन बैड कोलेस्ट्रॉल के कंट्रोल में काफ़ी सहायक होता है। हर रोज़ पाँच से दस मिलीलीटर पुदीने का रस कोलेस्ट्रॉल के कंट्रोल में काफ़ी सहायक है। इसके अलावा अपने खाने में आप आधा प्याज शामिल करते हैं तो बढ़े हुए बैड कोलेस्ट्रॉल को ये कंट्रोल कर सकता है। लौकी, जी हाँ, लौकी का जूस भी इसके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। लौकी का जूस जब आप बनाएं तो उसमें पुदीना और थोड़ा सा तुलसी पत्ता ज़रूर डालें। इससे आपकी नसों में जमा हुआ सारा ब्लॉकेज खुल जाएगा, जिसकी वजह से आपको नसें जो हैं वो सही ढंग से पूरे शरीर में ब्लड का सर्कुलेशन कर पाएंगी, आप स्वस्थ रहेंगे। तो देखा दोस्तों आप सभी ने, आज हम आप सभी के लिए बैड कोलेस्ट्रॉल और गुड कोलेस्ट्रॉल को कैसे कंट्रोल करना है, कैसे शरीर में बैलेंस रखना है, इससे जुड़ी हुई जानकारी लेकर के उपस्थित हुए थे। अगले कड़ी में हम जुड़ेंगे आप सभी से कुछ एक और महत्वपूर्ण जानकारियों को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।